हेलो गाइज गूड बार्निंग और फिलाल मैं हूँ तमलूक में और यह है तमलूक रूपनारान रिवर साइट बहुत ही संदर जाएगा है और मैं थोड़ा घूम के आपको दिखाता हूँ कि रिवर जो है यह कि थोड़ा सा दूर में है और इधर से थोड़ा पानी जमा हुआ है इस तरब उतना ज्यादा साप सुत्रा नहीं है बहुत थड़ा प्लास्टिक बॉटल्स बगरा पड़ा हुआ है तो आज बिश्सकम्णा फूजा के लिए चुट्टी है इस्कूल तो आईसे भी कोरोना के लिए चुट्टी है लेकिन ऐसे तो थोड़ा सा और आगे जाओंगा जाके देखूंगा कितना दूर में जा सकते हो चलने में बहुत मज़ा रहे हैं तमलुक रूपना रहन रिवर्शाइड में यह आज मेरा फर्स टाइम है इसे पहले कभी नहीं आया मैं उस तरब पेड़ है और इधर कि रिवर है तो यह में नाओं के पास आ गया तो इसमें सब मचली पकड़ने का सामान रखा हुआ है मेरा फोन आ रहा है मौसम कुछ अच्छा नहीं आज मतलब अच्छा है लेकिन वीडियो बनाने के लिए अच्छा नहीं है क्योंकि अभी थोड़ी देर में साहिद बारिस आने वाला है यह यह देखिए बादल का कंडिशन चलिए और थोड़ा से आगे जाने के बाद मैं यहां से लौट जाओंगा और थोड़ा आगे देख लेता हूँ अभी थोड़ा आगे भी सभी ल अभी जो औरीजिनल रूपनारन रिवर है वह देखने के लिए आपको वह दूर में जाना पड़ेगा तो यहां पानी ज्यादा गहरा नहीं है तो आप पैदल पैदल उदर जा सकते हो तो अभी मैं जाओंगा नहीं और साहिद जब पानी का लेवल बढ़ जाएगा तो पा सब इधर फुटबल खिलते होंगे बच्चे लोग गोल पोस्ट बहुत ही सांदर लोकेसान है और वर्गभिमा मंदीर से यह मुश्किल चे दो तिन किलोमेटर ही होगा तो अगर अब कभी तमलूक वर्गभिमा मंदीर में आएंगे तो इस लोकेसान को बिल्कुल भी मिस मि कि जिएगा इधर आईएगा और एकबर तो गुम के जाना बनता है कि यह देखिए दारू बोटल पॉली बैग इधर भी सब दारू बोटल रखा हुआ है यह तो यह सब के लिए हम ही लोग जमिदार है क्योंकि आगर आपको एक लोकेसान को प्रॉपर ली टूरिस प्लेस बनाना है तो उसको क्लीन राखना बहुत ही ज़रूरी है यह दूर में देखिए सब लोग पानी में उतर गया और मजा ले रहा है उदर तो दोस्तों ठीक है आज का ब्लॉग में इधर ही खतम करूंगा और फिर से मिलेंगे कोई नया ब्लॉग में तब तक के लिए बाई बाई टेक क्यार एंड जाए हिंद